ये तस्वीरें बेशक आम सी लग रही होंगी, लेकिन इन तस्वीरों की पीछे की वजह बेहद खास है। ये तस्वीरें हैं himachal प्रदेश के जिला कांगड़ा के विधानसभा क्षेत्र जयसिंहपुर में Congress के उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार करने वालों की, और प्रचार में दिख रहे ये शख्स बेहद आम दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन इसके पीछे की वजह जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दरअसल इसमें बार-बार जो शख्स दिखाई दे रहे हैं ये यहाँ के Congress प्रत्याशी Yadvinder Goma के पुश्तैनी गांव के निवासी हैं। हालांकि एक वक्त था जब 80 के दशक में यहाँ पर सब गोमा परिवार के पक्ष में ही प्रचार करते थे, लेकिन इस वक्त कहा जा रहा है कि 70 फीसदी परिवार ही हैं जो खुलकर गोमा परिवार का समर्थन Congress के पक्ष में करते हैं। लेकिन वर्तमान में Yadvinder Goma जहां चर्चा का विषय बने हुए हैं, तो उनके पुश्तैनी गांव से महज एक किलोमीटर की दूरी पर दूसरा गांव स्थित है, जहां से sushil kaul चुनाव मैदान में उतरे हैं। बता दें कि इस गांव का नाम खजूरनू है, जहां पर Yadvinder Goma के पिता डॉक्टर मुल्खीराज गोमा ने अपना बचपन गुजारा और राजनीतिक कैरियर की शुरुआत भी यहीं से की। वहीं एक वक्त के Congress नेता रहे sushil kaul ने भी Yadvinder Goma पर इसी गांव के संबंध में तीन दशकों से परिवारवाद का आरोप लगाया था। हालांकि इन तस्वीरों में सबसे बड़ी देखने वाली ये बात है कि घर-घर प्रचार अभियान के दौरान इस गांव के लोग Yadvinder Goma के पक्ष में प्रचार करते हुए sushil kaul के गांव में पहुंचकर उनके पड़ोसियों और पारिवारिक मेंबरों से भी मतदान Yadvinder Goma के पक्ष में कर चुके हैं। आपको बता दें कि जयसिंहपुर विधानसभा क्षेत्र में जहां पर आम आदमी पार्टी भी अपना अस्तित्व कायम करने का हर संभव प्रयास कर रही है, तो वहीं भाजपा, भाजपा के प्रत्याशी और विधायक रवि धीमान भी फिर से सत्ता में आने की बात कह रहे हैं, तो वहीं Yadvinder Goma हिक ठोक कर कह रहे हैं कि अब की बार सत्ता में वो आएंगे, क्योंकि क्षेत्रवासियों का उन्हें भरपूर साथ और आशीर्वाद मिल रहा है। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि 12 नवंबर को होने वाले मतदानों का परिणाम 8 दिसंबर को निकलकर किसके पक्ष में आता है और चंगर क्षेत्र का सिकंदर 8 दिसंबर को कौन बनता है। रिपोर्ट Apnagazab.